स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई महत्वपूर्ण अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे बैकवर्ड क्लास आयोग जो है वो सात जुलाई को सुनवाई करेगा अपने कमीशन में, अपने कोर्ट रूम में। बिना जांच के भर्ती की तो बीएसए पर होगी कार्रवाई। 117 फर्जी जो शिक्षक हैं उनसे वसूली की कार्रवाई होगी। विधि विशेषज्ञ बेसिक शिक्षा के जितने भी लंबित मामले हैं कोर्ट में उन सभी निपटाएंगे। मुकुल रोहतगी मुकदमा नहीं लड़ेंगे। सीजीएल टीयर वन 2019 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। और भी कई महत्वपूर्ण अपडेट को कवर करेंगे, तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो बात इसी से प्रारंभ करते हैं। सीजीएल 2019 टीयर वन का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। एपीओ मेंस 2018 का परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। तो एसएससी की तरफ से जो सीजीएल टीयर वन 2019 का प्रारंभिक परीक्षा टीयर वन जिसको हम लोग बोलते हैं उसका परिणाम बुधवार को घोषित कर दिया गया। ये परीक्षा तीन से नौ मार्च 2020 तक कंप्यूटर आधारित यानी कि ऑनलाइन प्रारंभ हुई थी। प्रारंभिक परीक्षा में देश भर में शामिल हुए लगभग आपके नौ लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ तीन परीक्षार्थियों में से केवल एक लाख तिरपन हज़ार छः सौ इक्कीस को अगले चरण की परीक्षा यानी कि टीयर टू के लिए सफल किया गया है। और ये परीक्षा अक्टूबर में होगी और आयोग ने सफल अभ्यर्थियों को तीन सूची जारी कर दी गई है, जिसमें पहली सूची में असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंटेंट ऑफिसर को सफल किए गए हैं। बाकी दूसरी आपकी जो लोग हैं कनिष्ठ सांख्यिकी अधिकारी और सांख्यिकी अन्वेषण ग्रेड दो के लिए सफल किए गए हैं और आपके ये तीन तरीके के लिस्ट जारी कर दी गई। तो ये कहीं ना कहीं सभी चयनितों को धन्यवाद कह सकते हैं कि बधाइयाँ, मैं तो धन्यवाद बोल रहा था, सभी चयनितों को बहुत बहुत बधाई और आप अपने आगे भविष्य के लिए और भी प्रतिबद्धता के साथ आगे बढ़ते रहिए। दूसरी महत्वपूर्ण अपडेट पे आ जाते हैं। बिना सत्यापन नौकरी किए तो बीएसए पर होगी कार्रवाई। सबसे इंपॉर्टेंट बात इसलिए है क्योंकि जो फर्जी शिक्षक आते जा रहे हैं आते जा रहे हैं, 1600 से 1700 से ज़्यादा शिक्षक फर्जी निकाले गए हैं पिछली सरकारों में, पिछले अधिकारियों के जेब गर्म करने की वजह से, पिछले शासन में जो अधिकारी थे, और अधिकारी तो वहीं रहेंगे सभी जो भ्रष्टाचारिता में लिप्त रहते हैं, उन पर कार्रवाई और उनसे कह सकते हैं कि जवाबदेही की मांग की जानी चाहिए। फर्जी पाए जाने पर तुरंत बर्खास्त कर देना चाहिए। शिक्षकों के ऊपर जब इतनी तेज़ कार्रवाई की जाती है तो अधिकारियों के ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए और जिसका यहाँ पर परिणाम आपको देखने को मिल रहा है कि अब बिना सत्यापन नौकरी दिए या नौकरी पर बातचीत हुई तो बीएसए पर सीधे सीधे कार्रवाई हो जाएगी, जो बहुत अच्छी बात यहाँ पर निकल कर आ रही है। आदेश न मानने वाले बीओ के खिलाफ कार्रवाई के आदेश दे दिए गए हैं और लखनऊ देवरिया में मिले एक ही नाम के कई शिक्षिकाएँ। एटा में 117 फर्जी शिक्षकों से होगी 50 करोड़ की रिकवरी, बहुत अच्छी बात है। जितने फर्जी लोग हैं शिक्षा विभाग को दीमक की तरह ख़त्म कर रहे हैं, खोखला कर रहे हैं, उनसे रिकवरी होनी चाहिए और अच्छे तरीके से उनकी जवाबदेही भी तय कर देनी चाहिए।
बेसिक शिक्षा विभाग लेगा विधि विशेषज्ञ की सेवाएँ। कल ही आप लोगों को देखने को मिला था जो मीटिंग हुई थी बेसिक शिक्षा मंत्री के द्वारा, उसमें बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की मजबूत पैरवी के लिए निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि चौदह जुलाई को इसकी सुनवाई होनी है, इसकी प्रभावी पैरवी की जाए ताकि सकारात्मक निर्णय आ सके। और इसके अलावा जितने भी लंबित मामले हैं बेसिक शिक्षा विभाग पर सोलह हज़ार मुकदमे हैं और उन्होंने कमेटी बनाने के निर्देश दिए हैं जो मुकदमे को कम करने के लिए सुझाव दिए। वहीं उन्होंने लीगल सेल में विधि विशेषज्ञों की सेवा लेने के लिए भी विभाग से प्रस्ताव मांगा है। तो कहने की एक अच्छी बात भी है। और जितने भी कल मैंने आपको बताया था कि लगभग दो हज़ार ऐसे मामले हैं इन सोलह हज़ार में जिनमें सरकार से काउंटर दाखिल करने की बात की गई है, सरकार से जवाबदेही की बात की गई थी। तो मैं बार बार बोलता हूँ कि सरकार इस पर जितने, और इन्होंने एकदम स्पष्ट तरीके से बोला कि जितनी जल्दी हो सके इन 2000 जो मामले हैं जिस पर जवाबदेही की बात या शपथ पत्र दाखिल करने की बात की जा रही है उसको तत्काल प्रभाव से कंप्लीट किया जाए, क्योंकि अब कल से सारे कोर्ट रूम हर जगह स्टार्ट हो जाएगी, कह सकते हैं कानूनी कार्रवाई, न्यायिक प्राधिकरण स्टार्ट हो जाएगा तीन जुलाई से। तो कहीं ना कहीं अब इस पर कार्य जितना ज़्यादा हो सके अविलंब काम किया जा सके। बाकी जितने भी लोग अपने अधिकारों के लिए आगे बढ़ रहे हैं, सरकार को एकदम स्पष्टीकरण दिखाते हुए कि एकदम स्पष्ट है सारी चीज़ें, और सरकार को, क्योंकि देखिए हर व्यक्ति को स्पष्ट जानकारी मिलनी चाहिए, सबका अधिकार है, सीधी और स्पष्ट बात है। अगर उसको नहीं समझ में आएगी, उसको इन सब चीज़ों पर प्रश्न चिन्ह दिखेगा, अगर वो चीज़ नहीं समझता है तो वो उसकी अज्ञानता है, लेकिन आप उसको समझा नहीं पाते हैं तो ये आपकी अज्ञानता है, सीधी और स्पष्ट बात है। तो आपको सारी चीज़ें उसको जवाब के जरिए, कोर्ट रूम के ज़रिए, न्यायिक प्राधिकरण के जरिए आपको जवाब देना ही आवश्यक पड़ेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात पे आ जाते हैं, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर आयोग ने फंसाया पेच, आरक्षण प्रावधानों के उल्लंघन के आरोप में यूपी सरकार को नोटिस, सात को सुनवाई आपकी की जानी है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती मामले में सुप्रीम कोर्ट की हरी झंडी मिलने के बाद राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने पेंच फंसा दिया है। भर्ती प्रक्रिया में कथित तौर पर आरक्षण नियमों का पालन न करने के मामले में आयोग ने उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव, मुख्य सचिव, विशेष सचिव और परीक्षा नियामक प्राधिकारी के सचिव को सात जुलाई को तलब किया है। आयोग उपाध्यक्ष डॉक्टर लोकेश कुमार प्रजापति इस मामले की सुनवाई करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ये इसकी सुनवाई करेंगे, यानी कि कमीशन यानी कि बीसी आयोग में ये सुनवाई होगी, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट वाला जो लोग अफवाह फैला रहे थे उस अफवाह से बचे रहिए, सुप्रीम कोर्ट में कोई सुनवाई नहीं है। शिक्षक भर्ती में आरक्षण प्रावधानों के उल्लंघन को लेकर भाजपा और एनडीए की सहयोगी अपना दल एस ने मोर्चा खोल दिया है। एटा सांसद राजवीर सिंह, सीतापुर सदर विधायक राकेश राठौर और अपना दल के पूर्व अध्यक्ष आशीष सिंह पटेल ने पहले दिनों सीएम को लिखे अलग अलग पत्र में आरक्षण प्रावधानों के उल्लंघन का आरोप लगाया था। इनका कहना था कि आरक्षित वर्ग के जिन अभ्यर्थियों का कट ऑफ सामान्य से ज़्यादा है, उसे भी समान श्रेणी के कोटे में जगह नहीं दी गई है। इस कारण पिछड़ा वर्ग के पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों को नुकसान पहुंचा है। जबकि यूपी शासनादेश में साफ है कि भर्ती प्रक्रिया में सामान्य श्रेणी के समानांतर या उससे अधिक अंक लाने वाले आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों का चयन समान कोटे में किया जाएगा। इसके बाद कटी कई संगठनों ने मामले को आयोग के समक्ष उठाया है। आयोग ने नोटिस जारी कर कहा है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी के तहत उसे इस मामले में हस्तक्षेप संवैधानिक अधिकार। सीधी सी बात है कि आयोग का गठन ही इसलिए हुआ है क्योंकि अगर उनके श्रेणी के लोगों का हित प्रभावित होता है तो उस पर बात उठाई जा सके, इसलिए आयोग का गठन हुआ है और वो अपने तहत अपनी बात रखेंगे। जिस पर सरकार के अधिकारियों को तलब किया गया है, प्रमुख सचिव, विशेष सचिव और परीक्षा प्राधिकारी सचिव को सात जुलाई को, और इसकी सुनवाई आपके आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर लोकेश कुमार प्रजापति करेंगे। तो इस पर अपने सरकार को जवाबदेही दाखिल करनी पड़ेगी, जैसा मैंने आप लोगों को कल भी बता दिया है। अब इसमें परेशानी की बात यह है कि जो लोग इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं, जो रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं, वो अगर यहाँ से सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाती हैं कि जो नियम कानून है अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाला एमआरसी मुद्दा जो है, उसके नियम के तहत सारी चीज़ें लागू की गई हैं और यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर कट हो जाती हैं, तो भी उनको प्रश्न चिन्ह होगा, क्योंकि वो लोग ज्ञानी, अति ज्ञानी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। फिर यहाँ पर वो आरोप इसी कह सकते हैं कि आयोग पर उठाएंगे कि ये सरकार के तहत काम कर रही है आयोग, कुछ भी कहने वाले तो कुछ भी कह सकते हैं ना। तो वहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ये भी आवाज़ उठाई जाएगी। लेकिन एकदम स्पष्ट बात ये कहना चाहूँगा कि जो भी नियम कानून है, सरकार के मंत्रियों को भी, सरकार के विभाग के अधिकारियों को भी एकदम स्पष्ट कर देना चाहिए, ताकि किसी के मन में अंतर्गत संशय ना हो। कुछ लोग मित्र बात उठा रहे हैं कि जिस प्रकार से सभी आयोग का रिजल्ट आता है, आपकी नाम के आगे आपकी कैटेगरी मेंशन हो, आपका जिला मेंशन हो और आपका कितने गुणांक पर चयन किया गया है, ये बात मेंशन की जानी चाहिए, है ना। तो ऐसा नियम जो कानून है, ये पिछली भर्ती अड़सठ हज़ार पाँच सौ में भी नहीं हुआ था या अभी तक भर्ती में नहीं देखने को मिला था। ये आपकी जब जिलेवार मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाती है तो उसके तहत शायद जारी की जाए, जैसा अड़सठ हज़ार पाँच सौ में देखने को मिला था लोगों को। तो सरकार को और अधिकारियों को ये बात भी एकदम स्पष्ट कर देनी चाहिए कि जिस प्रकार से ये क्रियाकलाप होता है उस प्रकार से लोगों के समक्ष सारी चीज़ें समतुल्यता के साथ बिना किसी भेदभाव के सबके समक्ष ले जानी जानी चाहिए, ताकि देखिए ये एक प्रकार का रोष है लोगों के अंतर्गत जागृत होगा ही होगा। अब इसमें तमाम तरीके का जो गुणधर्म होता है वो निकल कर नहीं आ पाएगा।
क्योंकि जो आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी सोचेंगे कि हमारा शोषण हो रहा है, उनसे आप एक योग्य शिक्षक बनने की अपेक्षा कभी नहीं कर सकते हैं। तो ये बेहतर होगा कि सरकार को और विभाग के अधिकारियों को सारी चीज़ें एकदम स्पष्ट कर देनी चाहिए, ताकि जो आरक्षित श्रेणी के मित्र हैं, अभ्यर्थी हैं, वो किसी प्रकार के संशय में ना रहें और एक योग्य शिक्षक बनने के गुणधर्म का पालन करते हुए वो आगे बढ़ें, क्योंकि समाज में सबको एक बराबर नज़र से देखना है और शिक्षक का सबसे बड़ा गुणधर्म है। जब वो खुद आरक्षित श्रेणी के अंतर्गत वो चश्मे पहनकर घूमेगा तो वो कैसे बराबर नज़रों से हर एक अभ्यर्थी को देखेगा, ये सबसे बड़ी बात है। तो कहीं ना कहीं ये बात एकदम स्पष्ट हो जानी चाहिए। और कुछ महत्वपूर्ण बात है, बिना परीक्षा कैसे होंगे पास, आज होगा ये साफ कि कई जगह आप देख रहे हैं विश्वविद्यालय की परीक्षाएँ नहीं की जाएंगी, सबको प्रमोट कर दिया जाएगा। इस पर आज बैठक हो जाएगी और इसके बीच में जो बैठक का निर्णय लिया जाएगा कि ग्रेस मार्क्स देकर, पासिंग मार्क्स देकर, जनरल मार्क्स देकर, सबको इक्विवेलेंट मार्क्स देकर पास किया जाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा वो इस पर आज जवाबदेही बन जाएगी। और 117 फर्जी शिक्षकों से 50 करोड़ की रिकवरी हो जाएगी, ये अच्छी बात भी है। और इसके साथ साथ शिक्षकों के पर कार्रवाई तो हो रही है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो संबंधित अधिकारी हैं इसके अंतर्गत चाहे बी एस ए हो, ए बी एस ए हो, बी ई हो, जो भी हों, उनको भी तत्काल प्रभाव से जवाबदेही उनकी भी तय की जानी चाहिए और जो भ्रष्ट पाए जाएँ उनको तत्काल प्रभाव से निरस्त या बर्खास्त कर देना चाहिए। मुकुल रोहतगी साहब जो उनसठ ऐप चाइना के बैन किए गए हैं उसके पक्ष में मुकदमा नहीं लड़ेंगे, उन्होंने एकदम स्पष्ट कर दिया कि जो बात होगी वह आपके देश के साथ हैं और होना भी चाहिए लोगों को एकजुटता के साथ, क्योंकि देश के अंदर अगर एकजुटता है तो बाहरी शक्ति से हमेशा वो लड़ने के लिए तत्पर रहती है। जब आपस में ही मनमुटाव है, आपस में ही वर्गवार लोग बटे हुए हैं, आपस में ही एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाते रहेंगे, तब तक आप एकजुट नहीं हो सकते किसी भी तरीके से। बाकी सभी लोग एकजुट रहिए, उम्मीद यही करूँगा कि सारी चीज़ें सबके समक्ष आ जाएं और सबको बराबरी का स्पष्टीकरण मिल सके। Best of luck, thank you so much.